अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, आज हम इस video mein नवीं जमात का सबक नंबर एक SET का मश्क़ी SET 1.2 हल करेंगे। video शुरू करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आपको ये video पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस video को एंड तक देखें। चलिए शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक, मश्क़ी SET 1.2 का दर्ज ज़ैल में से कौन से SET मसावी हैं कौन से नहीं, वजह के साथ लिखिए। देखिए दो तीन SET दिए गए हैं ए बी सी और तीनों को बयान किया गया है। X three x minus one मसावी है टू, बी को कुछ इस तरह से बयान किया है कि एक्स ये तबई अदद है लेकिन एक्स मुफर्रद भी नहीं है और मुरक्कब भी नहीं, और सी कुछ इस तरह से बयान किया है कि एक्स तबई अदद है और एक्स की जो कीमत है वो दो से छोटी है। तो इन्हें हमें हल कर, पता करने के लिए कि ये मसावी है या नहीं, सबसे पहले हम इन्हें फ़हरिस्ती तरीके से लिखेंगे। चलिए लिखते हैं। ए मसावी है, सॉरी ए मसावी है। अब देखिए यहाँ पर एक इक्वेशन दी गई है, तो पहले सबसे पहले हम वो इक्वेशन सॉल्व कर लेंगे। एक्स की कीमत पता करने के अरकान को सब पता, पता करने का सबसे आसान तरीका ये है कि इक्वेशन अगर दी गई है, मसावत अगर SET के अंदर दी गई है तो आप मसावत को हल कर लीजिए, आपको मुतग़य्यर की कीमत मालूम हो जाएगी और वही कीमतें जो मुतग़य्यर की हैं वो अरकान हैं। चलिए देखते हैं। थ्री एक्स माइनस वन मसावी है टू, इसे हम सॉल्व करेंगे तो एक्स की क्या कीमत आएगी। थ्री एक्स मसावी है टू प्लस वन, एक्स मसावी थ्री एक्स मसावी है थ्री, एक्स मसावी है वन। एक्स की कीमत वन आई है, एक्स की सिर्फ एक ही कीमत आई है और वो है वन। तो हम इसे फ़हरिस्ती तरीके एक कुछ फ़हरिस्ती तरीके से इस तरह से लिखेंगे कि उसमें सिर्फ एक रुकन आया है और वो भी है वन। चलिए देखते हैं बी, बी को हम किस तरह से लिखेंगे फ़हरिस्ती तरीके से। सबसे पहले देखते हैं कि बी के क्या अरकान आते हैं। यहाँ देखिए एक्स जो दिया गया है ये एक तबई अदद है लेकिन एक्स मुफर्रद भी नहीं है और मुरक्कब भी नहीं है। ऐसा अदद जो मुफर्रद नहीं है और मुरक्कब भी नहीं है लेकिन तबई अदद है, वो सिर्फ एक अदद हो सकता है जो है वन। क्योंकि आप देखेंगे टू थ्री वन के बाद जो भी अदद हैं या तो मुफर्रद होंगे या फिर वो किसी दो अदाद का ज़रब रहेंगे तो वो मुरक्कब बन मुरक्कब बन जाएंगे। तो इस तरह से सिर्फ एक अदद तबई अदद ऐसा आता है जो ना मुफर्रद है ना मुरक्कब है और वो है सिर्फ वन।
तो बी Set में भी एक ही एलिमेंट आएगा और वो वन रहेगा। चलिए देखते हैं कि सी में क्या एलिमेंट्स आते हैं, सी के क्या अरकान आते हैं। देखिए यहाँ दिए है सी के अरकान की खुसूसियत दी है कि सी के अरकान जो रहेंगे वो तबई अदद रहेंगे और उन जो अरकान जो भी मौजूद रहेंगे वो उनकी कीमत दो से छोटी रहेगी। तबई अदद एक से स्टार्ट होता है और यहाँ पर दिया है कि वो तब एक से स्टार्ट हुए और दूसरी कंडीशन ये भी दी गई है कि ये जो वैल्यूज़ एक्स की जो कीमतें आएंगी वो दो से कम रहेंगी। तो आप देखिए अगर तबई अदद वन टू थ्री ये अगर स्टार्ट हो रहे हैं तो दो से छोटी सिर्फ एक ही कीमत आएगी और वो है वन। जो ये दोनों कंडीशंस को Set, तबई अदद भी है वन तबई अदद भी है और एक दो से छोटी भी है। तो सी में सिर्फ एक ही सी में सिर्फ एक ही अदद आएगा और वो है वन। तो आप यहाँ देखिए ए का ए में जो रुकन है वो बी में भी मौजूद है, सी में भी मौजूद है, सी का ए में भी मौजूद है, बी में भी मौजूद है, बी का ए में भी मौजूद है, सी में भी मौजूद है। तो इस तरह से मसावी Set की तारीफ़ की रूह से हम कह सकते हैं कि Set ए Set ए बी सी ये मसावी Set हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू दिया गया है क्या ए और बी मसावी Set हैं, वजह के साथ लिखिए। चलिए देखते हैं, ये इबारती तरीके से लिखे गए हैं Set ए बी, हमें फहरिस्ती तरीके से लिखना पड़ेगा सबसे पहले। चलिए फहरिस्ती तरीके से लिखते लिख कर देखते हैं कि क्या अरकान आते हैं। जुफ्त मुफर्रद अदद हमने ये पहले भी पढ़ा था, ऐसा Set जो जुफ्त मुफर्रद अदद का Set हो उसमें सिर्फ एक रुकन आता है और वो है टू, क्योंकि ये टू जो है वो जुफ्त भी है और मुफर्रद अदद भी है। चलिए देखते हैं बी, बी में क्या आता है। बी के अरकान पता करने के लिए हम देखिए यहाँ फिर से मसावत आई है, तो सबसे आसान तरीक़ा बी के अरकान को पता करने का ये है कि ये मसावत को आप हल कर लें, फिर एक्स की कीमत मसावत हल करने पे जो आपको पता चलेंगी वो एक्स बी के अरकान रहेंगे। चलिए हल करते हैं। Seven x minus one is equal to thirteen, seven x is equal to thirteen plus one, seven x is equal to fourteen, x is equal to fourteen divided by seven is equal to two. देखिए एक्स की कीमत पता चल गई हमें और वो है टू। तो ये रहेंगे बी के जो अरकान रहेंगे वो सिर्फ एक अदद रहेगा और वो भी टू। अब आप यहाँ देखिए बी में जो रुकन है और ए में जो रुकन है वो दोनों एक ही हैं और वो है टू। तो मसावी Set के तारीफ़ की बिना पर आप ये कह सकते हैं कि ए और बी ये मसावी Set हैं। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, दर्ज ज़ैल में से कौन से Set खाली हैं, वजह के साथ लिखिए। हमें पता करना है ये जो तीन Set दिए गए हैं उनमें से खाली Set कौन सा है। चलिए पहला पढ़ते हैं ए, ये Set ए का जिसमें ए मुतग़य्यर है और एक ही खसूसियत ये है, ये सिफ़र से छोटा तबई अदद है। सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि सिफ़र तो सब तबई अदद है ही नहीं, फिर सिफ़र से छोटा जो रहेगा वो माइनस में चले जाएगा और माइनस मनफी जो आदात आएंगे ये सिफ़र से जो भी अशारे वाले आदात आएंगे वो तबई अदद नहीं रहेंगे, तबई आदात तो एक से शुरू होते हैं। तो ये जो रहेगा ये खाली Set रहेगा। बी, बी के देखिए, बी एक्स, एक्स स्क्वायर मसावी है सिफ़र के, और हम जानते हैं कि, अ, एक्स स्क्वायर, एक्स का मुरब्बा मसावी है सिफ़र के, तो सिफ़र ही एक ऐसा अदद है जिसका मुरब्बा सिफ़र आता है। तो हम बी को फ़हरिस्ती तरीके से किस तरह से लिख सकते हैं, ये आप ऐसे लिख दिए या फिर इस तरह से भी लिख सकते हैं। चलिए फिर ये देखिए, इसमें सिर्फ एक अदद आए, आएगा और वो ज़ीरो रहेगा, यानी बी एक खाली Set नहीं है, इसमें एक रुकन मौजूद है, वो ज़ीरो है। चलिए सी देखते हैं। सी के लिए यहाँ पे से यहाँ देखिए फिर से इक्वेशन आई है और एक्स की कीमत पता करने के लिए आपको इक्वेशन हल करनी होगी। Five x minus two is equal to सिफ़र, और एक्स ये तबई अदद है, ये भी ध्यान रखिए, ये दोनों खसूसियत का हमें ये इक्वेशन, इसका हल भी होना चाहिए एक्स और तबई अदद भी होना चाहिए। तो पहले सबसे पहले हम हल करके देखते हैं कि एक्स की कीमत क्या आती है। तो ये आएगा कुछ इस तरह से, five is five x is equal to two, x is equal to two by five. इसको फिर से मुख्तसर नहीं करेंगे, मुख्तसर करेंगे तो कीमत अशारिया में चले जाएगी। और हम जानते हैं टू बाय फाइव ये एक नातिक़ अदद है, ये तबई अदद नहीं है, ये एक नातिक़ अदद है और ये एक तबई अदद नहीं है। जबकि हमको, सॉरी यहाँ फाइव आएगा, जबकि हमको एक सी ऐसी कीमत चाहिए थी जो तबई अदद हो, लेकिन जब हम ये इक्वेशन हल करते हैं तो एक ही एक ही एक्स की कीमत आती है टू बाय फाइव, जो इस मसावात का हल है, साथ ही ये तबई अदद नहीं है। तो हम ये स-, अ, लिखते हैं यहाँ पर कि सी में जो अरकान आएंगे, यहाँ देखिए टू बाय फाइव इस तबई अदद नहीं है, नातिक़ अदद है, तो हम इसे इस तरह से खाली Set लिख देंगे क्योंकि ये खाली Set, इसमें कोई भी रुकन मौजूद नहीं होगा जो ये दोनों खसूसियत को एक साथ सेटिस्फाई करें, तो ये खाली Set रहेगा। चलिए हमने देख लिया है, ए खाली Set है, बी ये खाली Set नहीं है और सी ये भी एक खाली Set है।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, दर्ज ज़ैल में से कौन से SET महदूद हैं और कौन से लामहदूद, वजह के साथ लिखिए। चलिए उसमें से पहला देखते हैं, ए मसावी है एक्स, एक्स की कीमत दस से छोटी है और एक्स ये तबई अदद है। तबई अदद देखिए इसे फहरिस्ती तौर पर लिखेंगे। सबसे पहले तो एक्स दस से छोटा है और एक्स ये तबई तबई अदद है, तो एक्स शुरू होता है, तबई अदद जो शुरू होते हैं वो एक से शुरू होते हैं, वो one two three four five six seven eight nine, इसके आगे नहीं जाएंगे क्योंकि एक्स की कीमत हमें यहाँ दी गई है कि वो दस से छोटी होगी। आप ये देखिए कि ये महदूद जो रुक रुकन इसमें ए में जो रुकन मौजूद हैं वो महदूद हैं और आसानी से शुमार कर सकते हैं। तो ये तारीफ़ की महदूद SET की तारीफ़ की बिना पर हम इसे कह सकते हैं कि ये SET जो है महदूद SET है, ये महदूद SET है, ए ये महदूद SET है। चलिए दूसरा सवाल देखते हैं, बी मसावी है वाई, वाई ये वाई की कीमत माइनस वन से छोटी है, वाई ये सही अदद है, ठीक है। और हम इसे फहरिस्ती तरह से फहरिस्ती तरीके से कुछ इस तरह से लिखेंगे, माइनस वन से छोटी कीमत जो भी रहेंगी वो minus two, minus three, minus four, minus five लामहदूद रहेगा, ठीक है, सही आदाद है और कीमत जो है माइनस वन से छोटी है वाई की, तो हम इसको शुमार नहीं कर सकते और ये लामहदूद है। इसमें जो अरकान की तादाद है वो लामहदूद है। तो फिर से यहाँ पर हम तारीफ़ लेंगे, ला, लामहदूद SET की तारीफ़ की बिना पर बी को ये बी SET लामहदूद SET है, लामहदूद SET है। चलिए तीसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। सी, सी आपके स्कूल की नौवीं जमात के तमाम तलबा का SET है। तो आप जान सकते हैं कि तलबा में जमात में जो तलबा रहते हैं उनकी तादाद महदूद रहती है, उन्हें आसानी से शुमार किया जा सकता है। तो फिर से यहाँ पर SET की तारीफ़ की बिना पर हम ये कह सकते हैं कि सी ये महदूद SET है। नवी के वजह ये बताएंगे, नवी जमात के तलबा की तादाद महदूद होती है, उन्हें शुमार किया जा सकता है, इसलिए सी ये महदूद SET है। चलिए चौथा देखते हैं, आपके गांव के बाशिंदों का SET. जैसे हमने थ्री किया है, ये वाला जैसे किया है वैसे ही ये भी आएगा, क्योंकि गांव के बाशिंदे बाशिंदों को बाशिंदों की तादाद भी महदूद ही होती है, उन्हें भी शुमार किया जा सकता है, तो ये महदूद SET होगा।
आप इसे डी ले लीजिए, डी, ठीक है, ये महदूद Set है। वजह तीसरे सवाल के जैसा सेम ही है। तीसरा सवाल आपने जिस तरह से हल किया है, तीसरा Set जिस तरह से हल किया है, उसी तरह ये चौथा भी वही है, सेम रीज़न रहेगा, वजह सेम रहेगी। यहाँ नवी जमात की तलबा के के बजाय यहाँ पर आप गांव के बाशिंदों को लिख सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसी का पांचवा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर चार में ही आपको ये पांचवा दिया गया है, पांचवा Set दिया गया है, सॉरी Set दिया गया है। Set है तजुर्बे गाह के आलात का Set, लैब लेबोरेटरी की जो अपरेटस रहते हैं उनका Set. तो जो आलात रहेंगे वो महदूद ही रहेंगे, उन्हें आसानी से शुमार किया जा सकता है। तो फिर इस ये Set जो रहेगा Set, ये Set महदूद Set है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मुकम्मल आदाद का Set, मुकम्मल आदाद का Set, ठीक है, हम जानते हैं मुकम्मल आदाद का Set किस तरह से लिख सकते हैं फ़हरिस्ती तरीके से इसे। ये ज़ीरो से शुरू होता है, वन टू थ्री फोर, और इसके अरकान लामहदूद होते हैं, तो ये एक ये लामहदूद Set है। चलिए ये आखिरी Set दिया गया है, नातिक़ आदाद का Set, जिसे क्यू से बताया जा सकता है। और हमने पढ़ा देखा है कि क्यू में भी इस तरह के अरकान रहते हैं, जहाँ पी और क्यू हम आई से लेंगे, सही आदाद से लेंगे, और क्यू की कीमत कभी भी सिफर नहीं रहेगी। और ये नातिक़ आदाद का Set भी एक लामहदूद Set है। इसकी वजह कुछ इस तरह से लिखिए आप कि नातिक़ आदाद लामहदूद होते हैं, इन्हें शुमार नहीं किया जा सकता, इसलिए नातिक़ आदाद का Set क्यू ये एक लामहदूद Set है। चलिए यहाँ पर मश्क एक अशारिया दो ख़त्म होती है। हम इंशाल्लाह अगले video में मिलेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।